Hello students, I am Sumit and आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए mole concept. जो हमारा वीडियो चल रहा था पीछे, हमने जिसमें पहले एटॉमिक मास, molecular mass, इनमें डिफरेंस समझा, देन उसके बाद व्हाट इज mole concept, हमने ये चीज़ समझी कि वन मोल की क्वांटिटी क्या होती है, देन मोल निकालने के लिए हम क्या-क्या कन्वर्जन कर सकते हैं, जैसे हमने मास में किया था, फिर हमने नंबर ऑफ पार्टिकल्स में किया था, आफ्टर दैट हमने molar volume के बारे में भी पढ़ा था कि मतलब वॉल्यूम से भी हम कैलकुलेट कर सकते थे हमारे नंबर ऑफ मोल्स की कहानी को। ओके, तो उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज हम कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं, बिल्कुल ताकि आपको थोड़ा mole concept, हमने एक बेसिक फॉर्मूला कैसे बना वो सारी चीज़ तो डिस्कस कर ली, बट भैया इसके कुछ क्वेश्चंस अगर कुछ लेवल थोड़ा अप हो जाए या उसमें कुछ चीज़ें ज़्यादा पूछ ले तो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए आज हम करने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस। ओके, देखिए अब हम यहाँ पर क्वेश्चन ले रहे हैं, जैसे कि मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ कि हमने लिया कैल्शियम क्लोराइड, कितना लिया, मान लेते हैं three point zero one one ten raised power twenty one, twenty कुछ भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इतने मॉलिक्यूल्स हैं आपके पास। ओके, अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, देखो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आपको गिवन है, नंबर ऑफ मोल्स निकालना आपका काम है, ठीक है। हमें निकालने हैं नंबर ऑफ मोल्स, पहली चीज। दूसरी चीज number of calcium C A two plus ions, same number of C L minus ions, ये भी हमें कैलकुलेट करना है। और अगर ये एस टी पी पे है, एट एस टी पी, तो इसका वॉल्यूम भी आपको कैलकुलेट करना है। चलो ये भी हो गया। देन इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स का भैया मास क्या होगा, बोले तो given mass of calcium chloride, ये भी कैलकुलेट करना है। मतलब एक ही क्वेश्चन में सारे फॉर्मेट पूछ लिए गए हैं। देखिए अब आएगा मज़ा। सबसे पहले मैंने क्या कहा था, अगर कहानी आपको शुरू करनी है तो किससे करनी है, आपका सबसे प्यारा नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर लो। नंबर ऑफ मोल्स फॉर्मूला मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था, अगर आपको नंबर ऑफ मॉलिक्यूल बोले तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे रखे हैं तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या था, इजी, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जितने आपको गिवन है डिवाइड में कर दीजिएगा आपका आवोगैड्रो नंबर।
टू पे गया, वन बाई टू हो गया पॉइंट फाइव, पावर गई ऊपर, टेन का पावर माइनस थ्री, इतने मोल लिखेंगे इसको फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर मोल्स। तो नंबर ऑफ मोल्स आपके पास आ गए, ठीक है। अब आप कैलकुलेट कर सकते हैं, कैल्शियम के आयन भी कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए कैल्शियम के आयन तो आप पहले भी कैलकुलेट कर सकते थे, कैसे? देखो आपको सी ए सी एल टू पूरे मॉलिक्यूल कितने दिए हैं, इतने। इसमें एक मॉलिक्यूल में कितने कैल्शियम के आयन है? अगर मैं सी ए सी एल टू को ब्रेक करूं तो C A two plus two C L minus, ऐसे ही टूटेगा, ठीक है। इट मीन्स एक कैल्शियम क्लोराइड के मॉलिक्यूल में एक C A two plus ion है, तो इतने मॉलिक्यूल्स में कितने होंगे भैया? सेम एज इट इज, इतने ही आयन्स होंगे। अच्छा, सी एल माइनस के कितने होंगे? मैंने कहा एक मॉलिक्यूल में कितने दे रखे हैं, दो सी एल माइनस। तो जितने आपको मॉलिक्यूल्स स्टार्टिंग में दिए उसका क्या कर देने का है, अपने को डबल, तो इसका डबल कर दो, कितना हो जाएगा six point zero two two ten power twenty ions, double हो गया। अब मेरे पास नंबर ऑफ मोल्स आ गए, कैल्शियम आयंस आ गए, क्लोराइड आयंस आ गए। नेक्स्ट क्या कैलकुलेट करना है, given mass of calcium chloride. हमें गिवन मास यहाँ पर कितना है, तो उसके लिए पहले आप इसका molar mass निकालो। molar mass मतलब वन मोल कैल्शियम क्लोराइड का कितना मास। आसान है, कैल्शियम का कितना होता है फोर्टी ग्राम, एक सी एल क्लोरीन का कितना होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो दो का कितना हो गया सेवेंटी वन। बड़े होशियार हो आप लोग हैं। तो कितना हो गया वन वन वन, मैथ सही है ना मेरी? ओके <clears throat> वैसे अच्छा नहीं है इतना, हाँ पर प्लस माइनस चलता है। तो एक सौ ग्यारह हो गया हमारा कैल्शियम क्लोराइड, कितने का, वन मोल का। पर हमारे पास मोल कितने हैं, इतने। इट मीन्स वन मोल का मास कितना आ रहा है, ट्रिपल वन ग्राम। तो आपको गिवन है फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर मोल, तो इसका कितना हो गया एक्स ग्राम। पता नहीं ना भाई, एक्स मान लिया। क्या करना है, वही बेसिक मेथड, बचपन में टॉफ़ी लेने वाला कि भैया एक रुपये की दो टॉफ़ी, पाँच रुपये की कितनी, एक रुपये की दो टॉफ़ी, पाँच की कितनी, दस हो गई। तो वही एक मोल में एक सौ ग्यारह, तो इतने मोल में कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देने का। आज थोड़ा मुंबईया लैंग्वेज थोड़ा ज़्यादा आ रहा है ना। एक्स ये मल्टीप्लाई करो, triple one into five into ten का पावर माइनस फोर, पाँच सौ पचपन, आप इसको five point five five ten की पावर माइनस टू, ठीक है, तो ये हमारा हो गया इतना ग्राम। तो मतलब आपको इतना ग्राम गिवन है क्या आपका कैल्शियम क्लोराइड, इतने मॉलिक्यूल्स में। नेक्स्ट स्टेप, थोड़ा खिचड़ी ज़्यादा बन गई है यहाँ तक, आई थिंक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट स्टेप है हमारा एसटीपी पे वॉल्यूम कैलकुलेट करना है। वॉल्यूम कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नंबर ऑफ मोल्स वाला फॉर्मूला याद करो, कितना है फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर। तो इसको हम थोड़ा जगह बना लेते हैं आ, इस वाले पार्ट में। देखिए नंबर ऑफ मोल्स अगर आप molar volume में कैलकुलेट कर रहे होते हैं तो वॉल्यूम इन लीटर अपॉन में एट एस टी पी कितना होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर। तो एन आपको गिवन है, वॉल्यूम कैलकुलेट करना है तो कर सकते हो आप इजीली। कैसे, आपके पास नंबर ऑफ मोल्स कितने आ रहे हैं, इतने फाइव इंटू टेन के power minus four multiply twenty two point four equal to ये, तो आ गया जी इतने लीटर होगा आपका। देखो एक ही क्वेश्चन में क्या हुआ, मैंने बेसिक नंबर ऑफ पार्टिकल वाला नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला लगाया, आफ्टर that हमने आयंस वगैरह कैलकुलेट करे, उसके बाद मैंने दूसरा फॉर्मूला लगाया उसका वेट कैलकुलेट करने के लिए, भैया कितना ग्राम गिवन है मुझे। उसके बाद मैंने तीसरा फॉर्मूला लगाया वॉल्यूम इन लीटर, कितना लीटर निकलेगा, ठीक है। तो आई थिंक ये चीज़ समझ में आ रही होगी आपको कि एक ही क्वेश्चन में हम तीनों तरह के फॉर्मेट इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, तो मैंने इस क्वेश्चन के अंदर आपको तीनों तरह के फॉर्मेट को इस्तेमाल करना बताया, ठीक है। चलिए चलते हैं हमारे अगले पड़ाव, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। आपको गिवन है CO2, carbon dioxide. CO2 आपको गिवन है पॉइंट टू टू ग्राम, कितना, पॉइंट टू टू ग्राम। आपसे पूछा गया है बताइए कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। क्या पूछ लिया, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। जी हाँ बिल्कुल, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे कैलकुलेट करिए। अब कहोगे जी इलेक्ट्रॉन हमें तो मॉलिक्यूल और एटम बताया गया है, वॉल्यूम बताया गया है, इलेक्ट्रॉन तो बताया ही नहीं। तो कोई नहीं, शांति रखते हैं, पहले हम निकाल लेते हैं नंबर ऑफ मोल्स। अपना फंडा वहीं से चालू होगा। नंबर ऑफ मोल्स क्या, given mass upon molar mass कितना होता है भाई। CO2 का आप कैलकुलेट करते हैं थर्टी टू और ट्वेल्व फोर्टी फोर कर दीजिए, कितना हो जाएगा जल्दी जल्दी जल्दी, पॉइंट ज़ीरो कितना आया? आप पॉइंट हटाएंगे, डिवाइड करेंगे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव, इतने मोल्स आ गए। ठीक है, आपके नंबर ऑफ मोल्स आ गए। तो इतने नंबर ऑफ मोल्स में कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे सी ओ टू के। तो आसान है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कैलकुलेट करना। जितने भी आपके नंबर ऑफ मोल्स हैं इनटू में आपका अवोगैड्रो नंबर, मतलब point zero zero five N A, इतने आपके क्या हैं सी ओ टू के मॉलिक्यूल्स। अब आपको कैलकुलेट करना है इलेक्ट्रॉन। मुझे एक चीज़ बताइए, एक सी ओ टू में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? इलेक्ट्रॉन किससे पता चलेंगे? जैसे कार्बन, कार्बन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? जल्दी एटॉमिक नंबर के बेस पे भी आप चेक कर सकते हो, सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। एक ऑक्सीजन में कितने होते हैं? एट। दो ऑक्सीजन में कितने हो गए? सिक्सटीन। ठीक है, कितने हो गए जी? ट्वेंटी टू। मतलब एक सी ओ टू के मॉलिक्यूल में ट्वेंटी टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक है, तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हैं? इतने। तो एक के अंदर ट्वेंटी टू इलेक्ट्रॉन थे, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए? टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए भैया? जितने आपके पास मॉलिक्यूल हैं मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी टू, क्योंकि एक के अंदर बाईस हैं, तो इतनों के अंदर कितने होंगे? मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी टू। ठीक है, अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक है, ट्वेंटी टू फाइव ज़ा बताओ वन वन। ठीक है, सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करोगे, सॉल्व करोगे, आपका आंसर आ जाएगा। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। प्रोटॉन पूछेगा तो भैया एटॉमिक नंबर पे जाओ, प्रोटॉन कोई चार्ज स्पीशीज है, सपोज कर लो कि ऐसे ऐसे कहता है जी एन थ्री माइनस, इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट करना है, तो नाइट्रोजन में कितने कितने सेवन इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तीन नाइट्रोजन में कितने हो गए? ट्वेंटी वन, एक ऊपर भी दे रखा है तो कितने हो गए? ट्वेंटी टू। मतलब एक एन थ्री माइनस आयन में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? ट्वेंटी टू। मल्टीप्लाई जितने मॉलिक्यूल हो कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। चार्ज स्पीच के लिए क्या होगा, जो ऊपर चार्ज है वो वाला इलेक्ट्रॉन भी आप इंक्लूड करेंगे। ठीक है, तो I think आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन अगर पूछा जाए तो आप कैसे निकाल सकते हो। ओके, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। जी now our next question, question को पढ़ते हैं। Insulin contains three point four percent sulphur, calculate minimum molecular weight of insulin. Insulin क्या होता है?
पता है ना इंसुलिन, पैनक्रियास, याद आ रहा है कुछ टेंथ क्लास, ठीक है। इंसुलिन रिलीज होता है, इंसुलिन जो है उसमें 3.4% सल्फर है। कितना कंटेन करता है इंसुलिन सल्फर को? 3.4%। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट करके बताइए कि मिनिमम इंसुलिन का मॉलिक्यूलर वेट क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे मुझे इंसुलिन का फॉर्मूला नहीं पता जो मैं इसको मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट कर लूँ, मुझे बस एक अंदाज़ा दिया है कि भाई उसके अंदर सल्फर प्रेजेंट होता ही है और कितना परसेंट है, 3.4%। अब कैसे करूँगा मैं इसको? अब हम इसको ऐसे करेंगे कि हमें मिनिमम आइडिया है कि इंसुलिन कंटेन मिनिमम वन सल्फर, एक सल्फर तो होगा ही होगा, कह दिया ना उसने कि सल्फर 3.4% है, मतलब सल्फर तो प्रेजेंट है, मान लिया एक सल्फर का एटम है, ठीक है। तो नाउ 3.4% है, इसको ग्राम मान लेते हैं कि भाई 3.4 ग्राम सल्फर है तो इंसुलिन कितना होगा, सोचो 3.4 ग्राम सल्फर है तो इंसुलिन कितना होगा, इंसुलिन टोटल 100% है ना, इंसुलिन कितना है, इंसुलिन टोटल 100% है। It means मैं उसे कैलकुलेट कर सकता हूँ, इंसुलिन इज 100 ग्राम। अब सल्फर उसमें कितना आ रहा है, 3.4%, मतलब 3.4 ग्राम, तो insulin is, insulin is 100 gram. Clear है, ठीक है। ये क्या लेके चल रहा हूँ मैं, मैं यहाँ पे ये इंसुलिन लेकर के चल रहा हूँ कि भैया इंसुलिन हमारा 100 ग्राम आ गया, 3.4 ग्राम आपका सल्फर में। ओके, तो सल्फर का मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, सल्फर का मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, दैट इज 32। अगर इसका मॉलिक्यूलर वेट इतना है तो इसका कितना होगा, कितना होगा सोचो। 3.4 100 ले रहा था, 32 कितना लेगा, तो 100 मल्टीप्लाई बाय 32 डिवाइड बाय 3.4। समझ में आ रहा है? इसको आप मल्टीप्लाई करिए कितना हो जाएगा, बत्तीस सौ बटे में तीन पॉइंट चार। आप इसको अप्रॉक्स अप्रॉक्स काटते हैं, अगर ये 3.2 होता तो 1000 पे जाता, लेकिन 3.4 है, मतलब लगभग लगभग मान लेते हैं, कैलकुलेट कर लो आप इसको थ्री पॉइंट, देखो मुझे याद है इसका आंसर, मुझे याद है, ठीक है, क्योंकि ये मैंने कई बार कराया हुआ है, ठीक है। तो 941.17 आप लोग कैलकुलेट कर लेना भाई, ठीक है। आप लोग अगर जितनी बार करेंगे क्वेश्चंस आपको याद भी हो जाएंगे, प्रैक्टिस होती हो तो आ जाती है वो चीज़। ओके, बाकी कैलकुलेशन मैं करके दिखा भी सकता हूँ आप लोगों को, ठीक है। 1.17 इतने ग्राम ये मैं नहीं कह रहा कि एग्जैक्ट इंसुलिन का यही मास है, बट वहाँ क्या लिखा है, मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट। किसके बिहाफ पे, कि अगर सल्फर इतना परसेंट है तो उस बिहाफ पे कैलकुलेट करा है हमने, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इंसुलिन का मॉलिक्यूलर वेट। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है। मैंने दिमाग कहाँ से लगाया कि भाई सल्फर कितना ग्राम है और इंसुलिन कितना मान के चल रहा हूँ, हंड्रेड। फिर सल्फर अगर प्रेजेंट है तो उसका मॉलिक्यूलर वेट मुझे पता है थर्टी टू, तो भैया मैं इंसुलिन का भी तो निकाल सकता हूँ, उसके बिहाफ पे कितना परसेंट है, that's it. चलो एक क्वेश्चन और करते हैं और मज़ा आएगा। ओके, देखिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Haemoglobin contains point two five percent iron by weight. कितना आयरन है हीमोग्लोबिन में, क्या होता है, आयरन होता है ना, होता है। कितना है, point two five percent. The molecular weight of haemoglobin is eight nine six zero zero, बहुत ज़्यादा नहीं हो गया, एटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इतना दे रखा है आपको उसका molecular weight. Calculate number of iron atom per molecule of haemoglobin. मतलब हीमोग्लोबिन जो है आपका खून होता है, नसों में दौड़ रहा है, हीमोग्लोबिन नाम की चीज़ होती है, टमाटर ओ जी लाल लाल सेब जैसा खून है आपका, ठीक है, हीमोग्लोबिन है। हीमोग्लोबिन का आपको मॉलिक्यूलर वेट दे रखा है और आपको बता रखा है कि हंड्रेड परसेंट पूरे हीमोग्लोबिन में कितना परसेंट आयरन है, पॉइंट टू फाइव परसेंट आयरन। तो ये पूछा है जो हीमोग्लोबिन का आपका पूरा फॉर्मूला है, एक मॉलिक्यूल है, उसमें कितने आयरन के एटम होंगे एक हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल में। ओके, तो पहले क्वेश्चन के लिए हम क्या निकाल लें, पहले हम ये निकाल लेते कि हमारे पास आयरन टोटल है कितना इतने हीमोग्लोबिन में, मतलब वन मोल हीमोग्लोबिन में कितने ग्राम आयरन है, पहले ये कैलकुलेट करते हैं। कैसे करेंगे, पीछे वाले क्वेश्चन की तरह कि हंड्रेड ग्राम हीमोग्लोबिन कंटेन कितना ग्राम आयरन, पॉइंट टू फाइव परसेंट है, it means point two five gram, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंट में कितना है, पॉइंट टू फाइव परसेंट, मतलब पॉइंट टू फाइव ग्राम। अब आपको इसका मॉलिक्यूलर वेट दे रखा है कितना, तो eighty nine thousand six hundred gram haemoglobin contain कितना हो गया जी, point two five multiply eight nine six zero zero divide by hundred, कितना आ गया, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करके जो आंसर आता है that is two twenty four gram. तो कितना आयरन कंटेन है eight nine six zero zero gram haemoglobin में, टू ट्वेंटी फोर ग्राम आयरन, बहुत आयरन है हमारे पास। अच्छा, ये कितनी क्वांटिटी थी, ये वन मोल क्वांटिटी थी, मतलब वन मोल हीमोग्लोबिन में इतना ग्राम आयरन है।
अब आयरन के मोल निकाल लो, वन मोल में कितने आ रहे हैं। आयरन का जब आप molecular mass निकालते हैं दैट इज़ 56 ग्राम, तो मतलब ये वन मोल आयरन है, तो इससे इसको डिवाइड कर दो, फाइव फोर जा और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो फोर पे चला गया। It means one mole haemoglobin four mole iron contain करता है। इट मीन्स एक मॉलिक्यूल हीमोग्लोबिन का फोर आयरन के एटम्स कंटेन करता है। कितने? फोर आयरन के एटम्स। बायो वाले बच्चों को पता होगा, हीमोग्लोबिन उन्होंने बायो में पढ़ा होगा कि फोर आयरन एटम्स की बॉन्डिंग होती है उसके अंदर, ठीक है। तो कितने? Four iron atoms पर मॉलिक्यूल, ठीक है। तो समझ रहे हो, कैसा लगा? बढ़िया लगा। तो ठीक है बच्चा लोग, आज हमने चार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी। देखिए चार ही थे, अब इतना मूड ऑफ नहीं करने की ज़रूरत नहीं है। आगे मैं और भी अच्छे अच्छे और बढ़िया क्वेश्चन लाने वाला हूँ, और हम आगे जा कर के थोड़ा लंबे लंबे क्वेश्चन, मतलब लंबा वीडियो बनाएंगे। लंबा वीडियो इन द सेंस उसमें हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे। और यहाँ पे तो मैं आपको कंसेप्ट समझा रहा हूँ, वहाँ पे हम ऐसे बज नहीं रही यार, हाँ चुटकियों में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके बच्चा लोग, तो यहाँ पे हमने mole concept पहले जिस बच्चे ने नहीं पढ़ा पिछला वीडियो जाके चेक कर लो, अच्छे से पढ़ लो, यहाँ आके क्वेश्चन कर लो। आगे हम और बढ़िया क्वेश्चन करने वाले हैं। आप लोगों का ग्यारहवीं पूरा बेस नाइन्थ से लेके इलेवेंथ, इलेवेंथ से फिर आपकी जेई और नीट की जो तैयारी है उसके लेवल का माइंड सेटअप हम यहाँ ज़रूर करेंगे। ओके, और आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर आने वाली है, अच्छी खबर आने वाली है, आज नहीं बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो के अंदर ज़रूर बताऊंगा आप लोगों को। बट आप लोगों के लिए कुछ सस्पेंस है। किसके लिए सस्पेंस है? टेंथ के लिए, इलेवेंथ के लिए और ट्वेल्थ के लिए। और जो बच्चे जानते हैं जो इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए होता है वो jee/neet वालों को सौगात में मिलता है, तो आप लोगों को ऑटोमेटिकली मिलेगा। तो जो भी बच्चे jee/neet के लिए प्रिपेयर हो, आ, 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उन लोगों के लिए कुछ अच्छी चीज़ मिलने वाली है। ओके, बाकी आप लोगों को कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में दें। वीडियो पसंद आया हो लाइक ठोकने का, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय।